Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम जुनैद है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे Apple Watch Series 3 को Series 5 से, और यहाँ पे बात करेंगे कौन सी हमारी Apple Watch value for money है 2022 और 2023 में हमें कौन सी एप्पल वॉच परचेज़ करनी चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों इसका पूरा डिटेल में कंपैरिजन करेंगे, साइज़ का कंपैरिजन भी करेंगे और यहाँ पे इसकी बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन के बारे में भी पूरी बात करेंगे कि हमें Apple Watch Series 3 और Series 5 में क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाते हैं, क्या क्या प्रोसेसर का डिफरेंस है और कौन सी यहाँ पे हमारी वैल्यू फॉर मनी होगी। तो दोस्तों इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास Apple Watch Series 3 है जो कि 42 mm है। मैं इसे पीछे से दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे आपको जो है लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा सीरीज़ का जो है आपको साइज़। यहाँ पे आप देख सकते हैं 42 mm की हमारी सीरीज़ 3 है एप्पल वॉच। और यहाँ पे दूसरी एप्पल वॉच की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी Series 5 है और इसके पीछे आपको दिखा देते हैं तो यहाँ पे आपको जो है Series 5 40 mm की देखने को मिल जाती है, जो कि दोनों ही एल्यूमिनियम केस की हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी और फिनिश के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ही जो है एप्पल वॉच आपकी रेटिना ओलेड डिस्प्ले के साथ आती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो ब्राइटनेस है आपको 1000 निट्स देखने को मिल जाएगी। बात कर लेते हैं डिस्प्ले साइज़ के बारे में। तो यहाँ पे आपको Series 5 में 1.78 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी 40 mm में। और यहाँ पे बात करते हैं सीरीज़ 3 की डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे आपको सीरीज़ 3 में 1.65 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि हमारी 42 mm है। अभी बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन के बारे में। तो आप दोनों ही वॉच देख सकते हैं, देखने में आपको सिमिलर देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे काफ़ी डिफरेंस आपको इसमें देखने को मिल जाएगा साइड बाई साइड अगर आप यहाँ पे कंपेयर करते हैं तो। यहाँ पे साइड में देख लेते हैं आप, तो यहाँ पे आपको दोनों में ही डिजिटल क्राउन देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे आपको मूवमेंट करता हुआ देखने को मिलेगा। आप इसे ईजिली यहाँ पे मूवमेंट कर सकते हैं इस डिजिटल क्राउन की हेल्प से। उसके नीचे देखेंगे तो आपको Series 5 में माइक्रोफोन का ग्रिल्स देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा। और यहाँ पे आप देखते हैं सीरीज़ 3 में, तो यहाँ पे आपको कोई भी माइक्रोफोन का ग्रिल इसमें देखने को नहीं मिलता है साइड में। यहाँ पे आपको दोनों में ही मल्टीटास्किंग का बटन देखने को मिल जाएगा और पावर ऑन ऑफ का बटन देखने को मिल जाएगा दोनों ही सीरीज़ में। इस तरफ इसको टिल्ट करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पीकर ग्रिल्स आपको सीरीज़ 3 में दो देखने को मिलते हैं पूरी जो है साइड्स में। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सीरीज़ 3 में स्पीकर ग्रिल्स देखने को मिलते हैं दो ऊपर नीचे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं माइक्रोफोन के दो ग्रिल्स देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा डिज़ाइन में डिफरेंस है Series 5 और सीरीज़ 3। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको पीछे की तरफ टिल्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको दोनों ही केस सिमिलर देखने को मिलेंगे बैक पे, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी डिफरेंस है। यहाँ पे आपको हार्ट रेट मॉनिटर और बाकी सेंसर दोनों में ही देखने को मिल जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे आपको फ़र्क देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं दोनों ही एप्पल वॉच में सीरीज़ 3 और Series 5 लिखा हुआ आता है, यहाँ पे एल्यूमिनियम केस के साथ आता है, और यहाँ पे आपको दोनों के ही साइज़ देखने को मिल जाएंगे कितने एम एम की है।
ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको दोनों ही एप्पल वॉच में आपको जो है बटन्स देखने को मिल जाएंगे, जिससे आप इजीली इसे प्रेस करके अपने स्ट्रैप्स को चेंज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में, तो इन दोनों की डिस्प्ले इन दोनों को एक दूसरे से बहुत ही डिफरेंट बनाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सीरीज़ फाइव के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको इसके डिस्प्ले में जो है काफ़ी कम बेजल्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि इसे बहुत ही अच्छा लुक प्रोवाइड करती है। यहाँ बात करते हैं सीरीज़ थ्री के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो है आपको काफ़ी बड़े बेजल्स देखने को मिल जाएंगे। मैं यहाँ पे दूसरा वॉलपेपर लगा के आप लोगों को दिखा देता हूँ, जिसमें साफ डिफरेंस आप लोगों को पता चल जाए। तो यहाँ पे मैंने देखिए यहाँ पे ये वाला वॉलपेपर मैंने चूज़ कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो बेजल्स हैं काफ़ी थिक हैं, जो कि आपको यहाँ पे नोटिसेबल होते हैं। और यहाँ पे दोनों को ही साइड बाय साइड आप कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों में काफ़ी डिफरेंस है डिस्प्ले को लेकर के। डिस्प्ले दोनों की ही ओलिड है, लेकिन यहाँ पे जो है आपको काफ़ी डिफरेंस देखने को मिल जाता है इसके साइज़ में। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में, तो आपको यहाँ पे दोनों ही एप्पल वॉच में हेल्थ से रिलेटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे बहुत सारे वर्कआउट मोड और जो है इंडोर आउटडोर एक्टिविटीज़ मोड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे दोनों ही एप्पल वॉच में। यहाँ पे आपको हार्ट रेट मॉनिटर भी दोनों ही एप्पल वॉच में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे चलिए मैं अपने हाथ में इसे पहन लेता हूँ, जिससे आप लोगों को मैं यहाँ पे हार्ट रेट जो है मॉनिटर करके दिखा दूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आप, मैंने दोनों ही एप्पल वॉच को जो है अपने हाथ में पहन लिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फोर्टी टू एम एम है, इसलिए काफ़ी बड़ी लग रही है हमारी फोर्टी एम एम के साइज़ से। यहाँ पे मैं इन दोनों ही की जो है हार्ट रेट यहाँ पे मॉनिटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप दोनों की मैं हार्ट रेट यहाँ पे मॉनिटर कर लेता हूँ दोनों ही एप्पल वॉच से। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी Apple Watch Series 5 जो है वो काफ़ी जो है फास्ट है, इसलिए यहाँ पे जल्दी से इसने हमारी हार्ट रेट को मॉनिटर कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो Apple Watch Series 3 है थोड़ा यहाँ पे टाइम ले लेती है, क्योंकि यहाँ पे ये हमारा पुराना मॉडल है और ये हमारा सीरीज़ 5 जो है थोड़ा लेटेस्ट मॉडल है, इसलिए यहाँ पे आपको स्पीड थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ही जो है एप्पल वॉच एक्यूरेट हैं। यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ, थोड़ी मेहनत कर रहा हूँ तो मेरी हार्ट रेट जो है बढ़ती जा रही है। यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी तो देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन यहाँ पे आप जो है काफ़ी जो है हद तक इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी जो हार्ट रेट मॉनिटरिंग है वो कैसे वर्क कर रही है, कैसे आप जो है अपनी हेल्थ को मेंटेन रख पाएंगे। तो बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों यहाँ पे आपको दोनों ही एप्पल वॉच में रेज टू वेक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, लेकिन एक ऐसा फीचर है जो कि आपको सीरीज़ फाइव में देखने को मिलेगा और सीरीज़ थ्री में देखने को नहीं मिलेगा, जिसे हम लोग ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का मोड बोलते हैं। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं आप, जब भी आप जो है कुछ वर्क कर रहे होंगे, अपने हाथ को आप जो है रेज़ नहीं करते हैं तो आपकी एप्पल वॉच जो है ऑलवेज ऑन के मोड में चली जाएगी और यहाँ पे आप टाइम देख सकते हैं हल्का सा भी टिल्ट करके। यहाँ आप देख सकते हैं आप जब तक इसे रेज़ नहीं करेंगे तब तक आप सीरीज़ थ्री में टाइम नहीं देख सकते। यहाँ पे आप जब इसे रेज़ करेंगे सीरीज़ फाइव पहनोगे तो आपको यहाँ पे टाइम जो है ब्राइटर देखने को मिल जाएगा। अगर आप कुछ वर्क कर रहे हैं तो थोड़ी देर के बाद ये आपके ऑलवेज ऑन मोड में चली जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं इससे आपकी जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो कम हो जाती है और जो है सारे फीचर्स आपके सेम रहते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको ज़्यादा बैटरी कंज्यूम होती हुई देखने को नहीं मिलेगी जब भी ये ऑलवेज ऑन के मोड में चली जाती है Apple Watch Series 5।
तो यहाँ पे आप इसका मेजर डिफरेंस देख सकते हैं, आपको ये देखने को मिलेगा Apple Watch Series 5 में। यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का मोड देखने को मिल जाता है। आपको Apple Watch Series 3 में जब तक आप रेज टू वेक नहीं करेंगे तब तक आपकी जो है एप्पल वॉच का टाइम जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं दोनों ही एप्पल वॉच के जो है साइज़ के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो Apple Watch Series 5 है ये आपको दो साइजेस में देखने को मिल जाती है। पहला जो साइज़ है आपको फोर्टी एम एम का देखने को मिल जाएगा, जो कि मेरे हाथ में आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका साइज़ फोर्टी एम एम है। और दूसरा साइज़ जो आता है आपको यहाँ पे फोर्टी फोर एम एम का देखने को मिल जाएगा सीरीज़ 5 में। यहाँ पे सीरीज़ 3 की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको ये भी दो साइजेस में देखने को मिल जाती है। पहला जो है वो थर्टी एट एम एम का आता है आपका जो है साइज़ एप्पल वॉच का, और दूसरा जो है फोर्टी टू एम एम का आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरे हाथ में ये फोर्टी टू एम एम की है सीरीज़ 3 एप्पल वॉच। यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात कर लें तो यहाँ पे आपको स्पीड में दोनों में ही ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप साइड बाय साइड रख के इसे कंपेयर करेंगे तो आपको यहाँ पे Apple Watch Series 5 थोड़ी जो है फास्ट देखने को मिल सकती है, और यहाँ पे सीरीज़ 3 क्योंकि ये पुराना मॉडल है इसलिए आपको जो है थोड़ा स्लो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे रिलीज़ डेट के बारे में बात कर लें तो हमारी जो Apple Watch Series 3 है वो 2017 सितंबर में लॉन्च हुई थी, और जो Series 5 है ये हमारी जो है 2019 में सितंबर को आपको लॉन्च होती देखने को मिली थी। तो यहाँ पे दोनों में ही डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ही डिफरेंस हैं। दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस के बारे में, तो दोनों ही एप्पल वॉच आपको यहाँ पे सिमिलर देखने को मिल जाएगी परफॉर्मेंस बेस में। यहाँ पे आप देख सकते हैं Series 5 आपको थोड़ी फास्ट देखने को मिल सकती है क्योंकि ये हमारा लेटेस्ट मॉडल है, ये हमारी लॉन्च हुई थी 2019 में। और सीरीज़ 3 की बात करें तो यहाँ पे भी आपको जो है परफॉर्मेंस अगर आप साइड बाय साइड देखेंगे तो थोड़ी आपको ये स्लो देखने को लग सकती है, लेकिन यहाँ पे दोनों ही की परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। यहाँ आप देख सकते हैं इसके एप्लीकेशन मूवमेंट आपको थोड़ा यहाँ पे Apple Watch Series 5 में फास्ट देखने को मिल सकता है और सीरीज़ 3 में थोड़ा जो है स्लो देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे ये लेटेस्ट वर्जन है और ये थोड़ी ओल्ड वर्जन है, इसलिए दोनों में ही प्रोसेसर की जो है काफ़ी डिफरेंस है। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं ब्राइटनेस के बारे में, तो यहाँ पे आपको दोनों ही एप्पल वॉच में जो पीक ब्राइटनेस है आपको 1000 निट्स तक देखने को मिल जाएगी, जिसका मतलब ये है कि आप हैवी धूप में भी ईजिली अपनी एप्पल वॉच में टाइम देख सकते हैं। यहाँ पे आपको काफ़ी विजिबिलिटी प्रोवाइड होती है 1000 निट्स में, जो कि बहुत ही इनफ है। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं चिपसेट के बारे में, तो एप्पल ने यहाँ पे अपनी Series 5 में एस फाइव चिपसेट दे के रखा हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट है, काफ़ी एक्यूरेट है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी जो सीरीज़ 3 है इसमें एप्पल ने अपना एस थ्री चिपसेट दे करके रखा हुआ है। ये भी आपको काफ़ी जो है फास्ट देखने को मिल जाएगी, लेकिन Series 5 के अकॉर्डिंग ये थोड़ी स्लो है क्योंकि ये लेटेस्ट मॉडल है, इसलिए आपको जो है ये काफ़ी फास्ट देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी बात कर लेते हैं यहाँ पे हमें कौन सी एप्पल वॉच जो है 2022-2023 में लेनी चाहिए, कौन सी हमारी वैल्यू फॉर मनी होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो सीरीज़ 3 है वो एप्पल अभी तक अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर सेल कर रहा है। काफ़ी पुरानी वॉच होने के बावजूद यहाँ पे आपको ऑफिशियली एप्पल की वेबसाइट पर ये बिकती हुई देखने को मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पे लीक्स एंड र्यूमर से पता चला कि आने वाले जो वॉच ओ एस अपडेट हैं यहाँ पे आपके सपोर्ट तो करेंगे नहीं, इसलिए जो है आप सीरीज़ थ्री को अवॉइड करें। हो सकता है आने वाला जो वॉच ओ एस नाइन है वो आपकी Apple Watch Series 3 में सपोर्ट भी करे, लेकिन अभी जो बीटा वर्जन आया है वो यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि मैंने इसकी एक वीडियो बनाई थी, आप जा कर के चेकआउट कर सकते हैं, लिंक मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से उसकी पूरी वीडियोस देख सकते हैं। यहाँ पे एप्पल हो सकता है इसे डिसकंटिन्यू कर दे इस इवेंट के बाद, जो भी सितंबर में इवेंट होने वाला है, और हो सकता है यहाँ पे इसके आगे आपको जो है कोई भी वॉच ओ एस अपडेट देखने को ना मिले। बात करते हैं यहाँ पे Series 5 के बारे में, हमें Series 5 क्यों लेनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको एक तो लेटेस्ट डिज़ाइन देखने को मिल जाता है, आप देख सकते हैं इसका जो डिज़ाइन है थोड़ा चेंज है सीरीज़ 3 के मुकाबले। और यहाँ पे आपको लेटेस्ट चिपसेट देखने को मिल जाता है जो कि एस फाइव है। और यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का जो है मोड देखने को मिल जाता है आपकी Series 5 में। और यहाँ पे आपको वाटर रेजिस्टेंट देखने को मिल जाता है 50 मीटर तक का, जो कि दोनों ही एप्पल वॉच में आपको वाटर रेजिस्टेंट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको Series 5 में काफ़ी लंबे समय तक जो है वॉच ओ एस अपडेट देखने को मिल सकते हैं, इसलिए जो है आप अगर अभी परचेज़ करना चाहते हैं एप्पल वॉच तो जो है आप सीरीज़ 3 के लिए ना जाएँ, रुक जाएँ, थोड़ा इवेंट हो जाने दें सितंबर का, उसके बाद जो है आप सोचें कि आपको सीरीज़ 3 लेना है या Series 5 लेना है। यहाँ पे आपको सीरीज़ 3 से बहुत ही बेटर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Series 5 में, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। मुझे बहुत पसंद आती है ये एप्पल वॉच, थोड़ी फास्ट भी है सीरीज़ 3 से, तो आप लोग को मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप जो है लेना चाहते हैं तो आप Series 5 परचेज़ कर सकते हैं, value for money Apple watch है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को Apple Watch Series 3 और जो है Series 5 का कंपैरिजन फुल डिटेल्स में दिखाने की कोशिश करी है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.